इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है, हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते, किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले, अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते है यह गाढ़े बलगम को धीला करने में मदद करता है, जिससे खांसी को बाहर निकालना आसान हो जाता है इससे हवा को अंदर और बाहर जाने में आसानी होती है यह रक्त वहिकाओं को सिकोड़ता है और तेजी से राहत देता है जो कई घंटों तक रहता है मेक्स्ट्रपी ओरल ड्रॉप सामतोर पर कुछ ही मिंटों में काम करना शुरू कर देता है और प्रभाव कई घंटों तक रह सकता है इसे डॉक्टर द्वारा बताए अनुसार लें जब तक आपको अपने डॉक्टर से सलाह न दी जाए तब तक इसका इस्तिमाल बंद न करें इस दवा को लेने से आप अपने लक्षणों को दूर करने वाली चीजों के बारे में ज्यादा चिंता किये बिना अपना जीवन अधिक स्वतंत्र रूप से जीने में सक्षम होते हैं इस दवा को अपने चिकित सक द्वारा बताई गई खुराक और अवधी में लें उपयोग करने से पहले निर्देशों के लिए लेबल की जांच करें इसे एक चिनित ड्रॉपर से मापे और इसे निर्देशा नुसार लें मैक्स्ट्रा पी ओरल ड्रॉप्स भूजन के साथ या बिना भूजन की ये इसे लिया जा सकता है लेकिन बहतर यह होगा कि इसे एक नियत समय पर वरियता के साथ लिया जाए मैक्स्ट्रा पी ओरल ड्रॉप्स तीन दवाओं का मिश्रन होता है क्लोफिन रिमाइन पैरासिटामॉल और फेनिलिफरिन जो सामान्य सर्दी के लक्षनों से राहत दिलाता है क्लोफिन रिमाइन एक एंटी एलिजिक है जो अलजी के लक्षनों जैसे नाक बहना, आग से पानी बहना और छीक आने से राहत दिलाता है पैरासिटामॉल एक एनाल जैसिक यानि की दर्द निवारक और ज्वनाशिक यानि की बुखार कम करने वाली है यह मस्तिश्क में कुछ रासायन एक संदेश वाहकों की रहाई को रोकता है जो दर्द और बुखार के लिए जिम्मेदार होते हैं फिनाइल एफरी ने एक नेजल डिकॉंग एस्टेंट है जो छोटी रक्त वाहिकाओं को संकुचित करता है जिससे नाक में जमाव या जकरन से राहत मिलती है विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको ये विडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सेट करें धन्यवाद